प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है, उसे क्लिक कर दें. बस हूगया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी पिछले कई महीनों प्रभु के वचन से रोमियो नामक उस्तक का हमने अध्यान किया और जैसा कई भाईयों ने मुझे बताया या अध्यान उन सब के लिए बहुत अधिक अनुग्रह का कारण बना क्योंकि प्रभु के वचन से बहुत सारी बातें सीखने का मौका मिला रोमियो नामक उस्तक को जब हम ले लेते हैं और उसको पन्ने पलटते चले जाते हैं कुरिंतियों नाम का पुस्तक आता है वो भी दो भाग है पहला कुरिंतियों दूसरा कुरिंतियों आप पूछेंगे कि ये कैसा नाम है हमने तो सुना नहीं है उसका कारण क्या है आज से 2000 साल पहले के नाम है ये तो 2000 साल पहले मध्यपूर में कुरिंथ नाम का बहुती बड़ा शहर था जो की व्यावसाय का केंद्र था कुरिंथ के लोगों को जब पत्र लिखा गया तो कुरिंथियों के नाम पत्र दो पत्र लिखे गए तो पहला पत्र दूसरा पत्र इस तरह से नाम आया जब ये दोनों पुस्तकें अपन पलट लेते हैं तो उसके बाद एक लगू पुस्तिका आती है जिसका नाम है गलातियों के नाम पत्र आप पूछेंगे कि ये कैसा नाम है गलती सही तो अपने से होती रहती है लेकिन गलतियों के नाम पत्र जी ने गलतियों के नाम नहीं है महाँ एक देश था जिसका नाम था गलतिया गलतिया के लोगों को पत्र लिखा गया जो कि हिंदी में गलतियों के नाम पत्र कहलाता है हम प्रभु के वचन से एक-एक करके अलग-अलग पुस्तकों का अध्यान कर रहे हैं उन में मेरे हिसाब से जो सबसे सरल पुस्तक है वो है गलतियों के नाम पत्री क्योंकि इसमें एक ही विशे लिया गया है और उस विशे के अलग-अलग पहलूँ को बहुत ही सरल भाष्णा में समझाया गया है गलातियों पहले अध्याई के छटवे पद में हम इस्तर से पढ़ते हैं मुझे आश्चेरी होता है कि जिसने तुमें प्रभु ईशु के अनिग्रह में बुलाया उस से तुम इतनी जल्दी फिर कर मतलब मुड़कर और ही प्रकार के संदेश के पीछे चल पड़े इस पत्री को लिखने वाले जो महान प्रभु के नायक हैं उन में और गलातिया में जो प्रभु ईशु के अनियाई थे उन लोगों में बड़ा अटूट संबन था ये पॉलूस उनके लिए आत्मिक पिता थे उनको जो भी संदेश पहुचाया गया था उस संदेश को उन लोगों ने खुशी के साथ ग्रहन किया था और खुशी के साथ ग्रहन करने के कारण प्रभु ईशु के द्वारा जो नया जीवन या नव जीवन प्रभु मनिश को दान के रूप में देते हैं उस जीवन का अनुभाव उन लोगों ने किया था उन लोगों ने देखा था कि पाप से भरे हुए अन्दकार से भरे हुए संसार में जब हम चलते फिरते हैं तब किस तरह से प्रभु का वच्चन हमको एक नया जीवन देता है एक नई आशा देता है और जब इस तरह से कोई नई चीज मिल जाती है तो हम सब कितने खुशी के साथ उस नई चीज को देखते हैं उसको चाहते हैं उसका उपयोग करना चाहते हैं हम सब जानते हैं मान लीजे आपने नई साइकल कसवाई है तो घर ले जाके उसको सबसे सुरेट्शित जगह पर रखते हैं जिससे कि उसके उपर खरोंच वगरना ना आए बच्चे उसको ना गिरा दें उससे बड़ी चीज यदि आपने खरीदी हो तो आप और ज्यादा ध्यान देते हैं एक व्यक्ति को जब वो नाश के रास्ते पर चल रहा था या विनाश के रास्ते पर चल रहा था उस विनाश के रास्ते से किसी ने प्रभु ईशु के शुप संदेश के द्वारा बचाया या नए जीवन की तरफ इशारा किया जिस नए जीवन को उन खुशी होगी हम खुद जानते हैं जीवन में जब बहुत बड़ी चीज मिलती है तो वो हमको कितना खुशी देता है या कितनी खुशी देता है लेकिन यहाँ एक बड़ी परेशानी हो गई थी गलातिया नाम की जिगह पर जिन लोगों ने प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया था उनके बीच में कुछ और लोग आए उन्होंने का अरे ये ये तो नया जीवन तुमको बड़े आसानी से मिल गया और जो चीज तुमको आसानी से मिल गई मिल तो गई है लेकिन अब थोड़ी सी मेहनत और करो एक बात बताईए कि जो चीज आपको मिल गई है आपको प्राप्त हो गई है वो आपकी संपत्ती हो गई है उसके लिए अब और क्या मेहनत करना एक उदाहरेंड दूँ तो मैंने कॉलेज की पढ़ाई की बहुतिक शास्त्रिया फिजिक्स के प्रती मेरा स्नेह बहुत ज़्यादा था इस कारेंड मैंने पढ़ाई की खूब मेहनत की अच्छे नमबरों से पास हुआ पास होने के कुछ दिन के बाद मार्कशीट घर पे मिल गया उसके कुछ समय के बाद डिग्री भी आ गई मतलब मैंने जो मुझे मिलना था उसको प्राप्त कर लिया अब मैं पढ़ाई करूंगे क्या फिर से अरे मुझे जो मिलना था वो मुझे वो चीज प्राप्त हो चुकी है बहुमुली चीज प्राप्त हो चुकी है अब क्या मेहनत करना मान लिजे कल को मेरे मास साब आते हैं वो कहते हैं कि अरे डिग्री पास कर ली पढ़ाई क्यों बंद करती लाओ वो फिजिक्स वगरा की किताबे लाओ बैठो और फिर से पढ़ाई करो हम में से ऐसा कोई व्यक्ति है क्या जो इतना मूर्ख होगा कि आपने पढ़ भी लिया परीच्छा भी दे दी मार्क शीट भी हो गए मार्क शीट भी मिलगी डिग्री भी मिलगी और आप फिर से वही डिग्री पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं कि मुझे डिग्री मिल जाए मुझे डिग्री मिल जाए तो अब कहाई के लिए फिर से उस दिग्री के लिए मेहनत करनी है लेकिन गलतिया नाम की जगह पर एक परेशानी हो गई प्रभु ईशु का शुप संदेश उनके बीच में सुनाये गया और प्रभु का बचन ये कहता है कि प्रभु का संदेश जब सुनाये गया तो ये बात उनको बिलकुल प्रमानित हो गई कि वाके में ये प्रभु का नया जीवन देने वाला संदेश है और इस तरह से अच्छ करते ही उनको प्रभु ने नए जीवन गिफ्ट के रूप में या वर्दान के रूप में दिया और उस नए जीवन के अनुसार वो लोग चाल चलन चल रहे थे तब कुछ लोग ने आके उनसे बोला कि नहीं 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 इतना परियाप्त नहीं है अभी और मेहनत की जरूरत ह यदि जो विद्यार थी जिसने कॉलेज में डिग्री पास कर ली है जिसको मार्कशीट मिल गई है जिसको डिग्री मिल गई है उससे आकर यदि कोई कहे कि नहीं इतना परियाप्त नहीं है अभी तो डिग्री के लिए और मेहनत करो कोई नहीं करेगा लेकिन गलतिया के लोग जिनको प्रभु ईशु के द्वारा नया जीवन मिल चुका था जब उन लोगों से दूसरों ने आकर कहा कि आरे अभी तो मेहनत की जरूरत है तो वो लोग उसमें फस गए क्या बात है आँखों के देखते हुए आँखों के होते हुए कोई व्यक्ति कहीं से कहीं जा रहा है आँख मीच के चलता है क्या जरा बताईए आप सडक पर चलते हैं आँख बंद कर के चलते हैं आँख खोल के चलते हैं आप गाड़ी जलाते हैं आँख मीच के गाड़ी चल आग खोल के चलाते हैं, हम मेंसे हर कोई आग खोल कर चलाता है, वो प्रभू की और से हमको मिला हुआ गिफ्ट है या वर्दान है, लेकिन इन लोगों को प्रभू इशुप और विश्वास के द्वारा जो नया जीवन प्राथ हुआ था, वो प्राथ होने के बाद जब उनको ये बात कंफर्म हो गई, जब उनको इस बात का निश्चे हो गया, कि वो नया जीवन प्राथ है, उसके बाद किसी ने आके बोल दिया कि अभी तो और मेहनत की जरुरत है, तो करने लगे मेहनत, वो करो, ये करो, ये छोडो, वो छोडो, वो छोडो और ऐसा करो, ऐसा कोई करता नहीं है, जिसको मिल चुका है, जिसको मालूम है कि मुझे मिल चुका है, उसको परेशान होने की जरुरत नहीं है, लेकिन यहाँ यही परेशानी हुई, कि जब गलतिया नाम के जगह पर लोगों को आके बोला, नहीं, नहीं, ऐसे थोड़ी मुक्ती मिल सकती है तुमको तो उसके लिए ऐसा भी करना पड़ेगा ऐसा भी करना पड़ेगा वो लोग फंस गए उसमें देखिए प्रभु का वचन बहुती स्पष्टतेया बताता है कि मनिश पापी है रोमियो नाबग पुस्तक के तीसरे अध्याय के तेईस्वे पद में साफ साफ लिखा है कि सब ने पाप किया है उसी पुस्तक के छटे अध्याय के तेईस्वे पद में लिखा है कि पाप की सजा है मृत्यू लेकिन यूहना नामक पुस्तक के तीसरे अध्याय के स्वल हुए पद में हम पढ़ते हैं कि प्रभु ने अपने एकलोते पुत्र को इस संसार के प्रभु पर विश्वास करे वो नाश ना हो मनुष पापी है पापकी सेजा मृत्यु है लेकिन प्रभु का बचन साफ-साफ कहता है कि जो भी प्रभु यूशियू पर विश्वास करता है वो नाश नहीं होगा बल्कि शाश्वत जीवन पाएगा शाश्वत का मतलब क्या है जो कभी समाप्त नहीं होगा तो जिसने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंट कर लिया उसको शाश्वत जीवन मिल चुका है जीवन की प्राप्ति हो चुकी है तब एदि कोई व्यक्ति आकर उसको गलत बोले कि नहीं नहीं अभी तो ऐ पश्टतिया बताता है लेकिन गलतिया में क्या हुआ लोगों ने आके का नहीं नहीं अभी तुमको शाश्वत जीवन मिल गया होगा लेकिन अभी शाश्वत जीवन के लिए और मेहनत करनी है वो लोग उस रास्ते पर चल दिये कारण क्या है इसके दो कारण है पहली बات लोगों ने आकर ऐसा क्यों बोला दूसरी बात लोगों ने बोला यह तो सही है लेकिन जो सच्चाई को प्राप्त कर चुका है वो क्यों उस गलती के पीछे चला यह दो प्रश्वने आपको याद दिलाना चाहता हूँ पहली बात मनिश जब भी सही रास्ते पर चलता है तब उसको सही रास्ते से हटा कर गलत रास्ते पर उसको चलाने की कोशिश मनिश की सृष्टी के आरम से ये कोशिश हो रही है आपको याद है परभु ने मनिश को रचने के बाद मनिश की सृष्टी करने के बाद उनको एक बहुत ही सुन्दर बगिया में रखा था बहुत ही सुन्दर बगीचे में रखा था जिसमें दुनिया के सबसे अच्छे फूल और दुनिया के सबसे अच्छे फल थे और इसको खाओ, हाँ, ये जो हजारों प्रकार के फल है, उसके बीच में एक फल है, जिसको तुम हात मत लगाना, कारिन कुछ प्रबु ने नहीं बताए, हात मत लगाना, जिस दिन तुम उसको हात मत लगाने से मेरे मतलब ये नहीं है, कि जाके हात मत लगाना, प्रबु के कहने क का मतलब यह था कि उसको खाना मत जब हजारों प्रकार के एक से एक मदुर फल बिना मेहनत के वहां ओग रहे हों और खाने के लिए आपको मिल रहे हों तो चौबीस घंटे में आपको क्या चाहिए लेकिन जिस फल को प्रभू ने वर्जित किया था उसी फल को उनने खाया क्य प्रभू का विदोधी शैतान साव के शरीर में आकर मनिश को उसने बहकाए मनिश से बूला अरे यह सब तो खाने के लिए दिया है यह इसको भी खाओ खाने से तुमको ग्यान मिलेगा गलती करने से किसी को ग्यान मिलता है क्या गलती करने से किसी को ग्यान मिलता है क्या मिलता है गलती करने से ग्यान मिलता है जब आप मान लिजी आपकी वाइफ यापकी बहन गर्मा गरम पती ला उसने मान लीजे चूले से हटा कर नीचे रखा और आप से कहा मान ने कहा बेटे उसको हाथ मत लगाना जल जाओगे बेहन ने कहा भाया उसको हाथ मत लगाना गरम है जल जाओगे आप जो है दोड के जाके उसको पकड लेते हैं आपको ज्ञान मिला या नहीं मिला आपको ज्ञान मिला ऐसा ज्ञान मिला कि अब तो गरब या ठंडा आप उससे दूर ही रहेंगे लेकिन वो ऐसा ज्ञान है कि जिसे आप प्राप्त करना चाहते थे? नहीं कौन है जो जल के ज्ञान प्राप्त करना चाहता है? तो जब शैतान ने जाकर कहा कि इसको खाओ खाओ इससे तुमको बहुत ज्ञान मिलेगा तो मनिश को वो फल खाना नहीं चाहिए था लेकिन बरजित फल मनिश ने खाया और खाने का फल क्या हुआ? वो पापी हो गया पाप का सवभाव पीडी दर पीडी वो दूसरों को देने लगा अप जान बूच करने अपने आप जैसे जैसे पीडी दर पीडी पैदा होती चली जाती है हर पीडी में लोग पापी हो रहे हैं इसलिए तो रोमियो 3.23 में लिखा हुआ है सब ने पाप किया है रोमियो सात्वे अध्याय में लिखा हुआ है जो काम मैं करना नहीं चाता वही करता हूँ और जो मैं करता हूँ वो मुझे पसंद नहीं है प्रभु का वचन साफ साफ बताता है जब से मनिश की सृष्टी हुई है तब से मनिश को गलत रास्ते पर चलाने के लिए लगातार कोशिश हो रही है उस कोशिश के कारण गलातियो नाम की जगह पर जब प्रभु का शुप संदेश सुनाय गया उस शुप संदेश को प्राप्त करके बहुत सारे लोगों ने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया लेकिन ग्रहन करने के बाद गलत संदेश चाके उन लोगों को बताया और गलत संदेश जब हम सुनते हैं गलत संदेश जब हम सुनते हैं तब हमारी जिम्मेदारी है कि उस गलत संदेश से हम दूर रहें ना कि उसको माने लेकिन गलतिया के कुछ लोग उनको लगा कि अच्छा तो हमको मिल गया है जो गलत बाते हैं उसको भी अपने प्रयोक करके देखते हैं प्रभु का वचन क्या कहता है वह दूसरा संदेश वो तो है ही नहीं जो असल है वो मैंने तुम को सुनाया असली संदेश क्या था प्रभु इस पर विश्वास करो तुम नय जीवन पाओगे तुम शाषुद जीवन पाओगे इसके लावा और कोई संदेश नहीं है, किसी और ने आके कहा कि अरे विश्वास से क्या होता है तुम को ये भी करना होगा ये भी करना होगा प्रभू का वचन कहता है नहीं मनश अपने पापों से किस तरह से मुक्ति पा सकता है इसके लिए सिर्फ एक संदेश है और वो संदेश ये है प्रभू ने आपके लिए और मेरे लिए अपने जीवन बलिदान किया और चुंकि प्रभू ने मेरे और आपके पापों के लिए अपने जीवन बिलिदान किया, इस कारण मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में माने, सिर्फ एक ये संदेश है, बाकी कोई भी संदेश प्रभू की और से नहीं है, ये है जो यहाँ प्रभू का वचन कहता है, दस्वे पत में हम पढ़ते हैं, मैं क्या मनिश्यों को मनाता हूँ या प्रभू को, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि मैं और आप, जिसने भी प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में क्रहन किया है, या पहचना है, या पाया है, अनिश्ट को प्रसंद करना नहीं होना चाहिए, कल को कोई आके भाई कहता है कि तुमने मुक्ति पाली, अरे क्या मुक्ति है, मेरे साथ आओ, ऐसा ऐसा भी करो, नहीं, प्रभू का वचन साफ साफ बताता है, प्रभू ने हमको मुक्ति दी, प्रभू ने हमको नया जीवन दि यह है कि हम सिर्फ प्रभु को खुश करने के लिए सब कुछ करें और यदि प्रभु को खुश करने के लिए सब कुछ करना है तो उसका तरीका क्या है जो कुछ करना है सब प्रभु ने अपने वचन में दिया है इसलिए प्रभु के वचन को पड़े प्रभु के वचन को दे प्रभु का वचन उनको सुनाया गया उसके बाद उनने मनिश ने आके अपना वचन सुनाया उसके पीछे हो लिये नहीं मनिश को प्रसंद करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए मनिश का वचन सुनकर मनिश के पीछे नहीं चलना चाहिए प्रभु का वचन सुनकर प्रभु के पीछे जो लोगों लिये हैं, उनलोगों के लिए प्रभू ने अपना वचन पवित्र धर्मशास्त्र में दिया है और इसलिए हमको आजीवनां, पूरे जीवन भर प्रभू का वचन सुनना, प्रभू का वचन पढ़ना और प्रभू के वचन पर मनन करना जरूरी है. यहाँ जो विश्वासी लोग गलत रास्ते पर चले गए थे जब हम उनको देखते हैं तब मुझे और आपको क्या पाठ मिलता है पाठ ये मिलता है अनावश्यक बाते सुनोगे तो गलत रास्ते पर जाओगे यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं वो लोग इस बात को जानते हैं कि हम अपने छोटे बच्चों को ऐसे लोगों की संगती में भेजना नहीं चाहते जो गाली गलोच करते हैं जो बात में एक वाक्य में कम से कम दो गाली देता हो यदि हम अपने बच्चे को ऐसे लोगों के बीच में भेजे तो वो एक वाकि में दो गाली देते हैं, बच्चा घरा कर एक वाकि में चार गाली देगा, ये मनिश का स्वभाव है, इसलिए हमको ऐसे लोगों की बात, ऐसे लोगों की वानी नहीं सुननी चाहिए, जो हमको प् की वानी सुननी चाहिए जिससे कि हम मनश को प्रसंद करने के बदले प्रभु को प्रसंद करें आप कहेंगे कि दूसरे की वानी सुनने से दूसरे को कैसे प्रसंद करते हैं भाई यह जो गाली दे के बात करता है जो एक वाकि में कम से कम दो गाली देता है आप उसके साथ नहीं आता क्या तो हमको लगता है बड़ा इंसल्ट कि देखो वो हमको कैसा है छोटा कर रहा है और इसलिए हम भी उसके समान है यह प्रमानित करने के लिए हम भी गाली देने शुरू करते हैं मैं जब कॉलिज में पढ़ता था तब मेरे कही सहपाथी लोग धूमरपान करते थे बाद मैं जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था और जब मैं पढ़ाने लगा तब मेरे कही साथी लोग धूमरपान करते थे लेकिन बिलकुल छुप छुप के और उनको ब्लैक मेल करन बड़ा आसान था कि देखो मेरे ये काम है आज ये काम कर देने नहीं तो आज मैं तुमारी वाइफ को बता दूँगा कि तुम कॉलेज में धूमरपान करते हो मेरे एक बहुत ही प्रिय साथी था जिससे आज भी मेरा संपर्ख है तो वो एकदम से पैर पड़ जाता था रे यार फिलिप मरवा मत देना तुमको क्या काम करना है बता दो इशारा कर दो मैं कर दूँगा मैंने उससे कई बार पूछा कि एक बात बताओ यदि ये ऐसी बुरी बात है जो तुम अपने वाइफ को नहीं बताना चाहते तो ऐसी बुरी आदत तुमने क्यों चालू की तो वो कहता रे यार मैं क्या करूँ हाइर स्टडी के लिए मतलब उच्ची शिठा के लिए मैं जिस कॉलेज में गया वहाँ कमरे में मेरे साथ जो लोग थे、 बाहर के कमरे में इधर के कमरे में सब लोग धूम रुपान करते थे सुबह से शाम तक जब उनके साथ बैठते थे तो कई बार वो लोग कहते थे कि अरे एक कश एक कश तो लगा के देखो तो मैंने पूछा कैसा लगा अरे यार पहले कश में इतनी खासी आई कि कुछ पूछो मत मैंने कान पकड ले के आई इन दा ऐसा नहीं किरूँगा अगली बार फिर बैठे तो उन्हेंने फिर से कह कि एक बार और कोशिश कर लो इस तरह से दो चार बार कोशिश की तो अच्छा लगने लगा अच्छा लगने लगा तो चार छे बार और कोशिश की तो और अच्छा लगने लगा, उसके बाद खुद खरीद के दोमरपान करने लगे, इस तरह से हमादी हो गए, देखिए, आदमी जो नहीं करना चाहता, और जिस बात के बारे में वो जानता है कि ये मुझे नहीं करना है, और जिस बात के बारे में ये जानता है कि मैं फलना क करूंगा तो मेरा जीवन बर्बाद हो जायेगा इन सब के बावजूद उन बातों में फस्क जाता है यदि वो इस प्रकार के यार दोस्तों के बीच में बैठता है जो वो काम करते हैं जो की गलत है. जो ऐसी बातें बोलते हैं जो गलत है जो हमको बोलनी नहीं चाहिए जिनकी भाषा में इस तरह के शब्द आते हैं जो जिसका उच्चारण हमको नहीं करना चाहिए आत्मिक जीवन भी ऐसा ही है आत्मिक जीवन में यदि हम ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना शुरू करेंगे जो ऐसी बाते बोलते हैं जो हमेरे लिए उचित नहीं है तो देर सबर हम उसमें फस जाएंगे ये जानते हुए कि ये गलत है हम उनकी फिलोसिफी में फस जाएंगे इसलिए प्रभू के वच्चन में लिखा है कि मैं मनिश को प्रसंद करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ मैं प्रभू को प्रसंद करने की कोशिश कर रहा हूँ जब आप चार दोस्तों के साथ बैठेंगे जो गलत काम करते हैं, तो जब तक आप गलत काम नहीं करेंगे, तब तक वो लोग प्रसन नहीं होंगे, उसी तरह से आत्मिक जीवन में यदि हम ऐसे लोगों के साथ उटना बैठना करते हैं, जो आत्मिक रूप से सही नहीं है, तो कुछ दिन के बाद उनको प्रसन करने के ल प्रभू को प्रसंद करना है तो प्रभू की वाणी सुननी है और प्रभू की वाणी भी नियमित रूप से सुननी है प्रभू की वाणी नियमित रूप से कैसे सुनेंगे प्रभू के वचन के द्वारा प्रभू का वचन कहा है प्रभू ने अपना वचन इतने भारिये ग्र और लिखवाया है जिसको हर व्यक्ति समझ सकता है आप कहेंगे मेरी भाषा में नहीं हैं कैसी बात करते हैं हिंदुस्तान की सभी मुख्य भाषाओं में ये महान ग्रंत उपलब्द है ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ मैं अपने लेट की तरफ देख रहा था यहाँ कम से कम चार भाषाओं में ये ग्रंत रखा हुआ है चार से जादा है आज जिसने भी उठा के रखा उसने कम से कम चार भाषा में यहां रखा है और भी भाषाएं हैं भारत की सभी मुख्य भाषाओं में प्रभु का वचन उपलब्ध है इतना ही ने प्रभु के वचन का उत्तरा अर्द जो सेकंड हाफ है जो नया नियम कहलाता है ये और भी जादा भाषाओं में उपलब्ध है इसलिए ऐसा कोई व्यक्ति ना सोचे ऐस किन-किन भाषाओं को आप समझते हैं और उस भाषा में हम प्रभु का वचन आपको प्रदान करेंगे क्योंकि प्रभु की इच्छा है कि आप नियमित रूप से प्रभु के वचन पर ध्यान करें बाइबल के बीचो बीच एक उस्तक है जिसका नाम है भजन क्योंकि ये जिस तरह से अपन गाना गाते हैं इस तरह के गीत हैं जिसको प्रभु ने वहाँ इसलिए रखा है कि हम उसको पड़े और ध्यान करें भजन पहला ही भजन जब अपन ले लेते हैं तो पहले भजन में लिखा हुआ है कि क्या ही धन्य है कितना धन्य है वो व्यक्ति जो दु पापियों के रास्ते पर नहीं खड़ा होता है, पापियों के रास्ते पर खड़े होने का मतलब क्या है, ऐसी संगती में जहां हर कोई गलत काम करने की सोच रहा है, ना ही उपहास करने वालों के कुरसी पर बैठता है, उपहास करने वाले मतलब ये कौन है, जो प्रभु के व वो बोलते हैं वैसा ही आप बोलने लगेंगे, आगे लिखा हुआ है, बल्कि वो व्यक्ति रात दिन प्रभु के वचन पर मनन करता है, वो प्रभु के वचन से प्रसने रहता है, प्रभु के वचन पर रात दिन मनन करता है, तो यदि हम चाहते हैं कि सही रास्ते पर ही चलें यदि हम चाहते हैं कि गलत रास्तों से हम दूर रहे, यदि हम चाहते हैं कि गलत रास्तों को हम पहचान सकें जिससे कि हम गलत रास्तों से दूर रहे, तो प्रभु का वचन याद दिलाता है कि प्रभु के वचन को रात दिन हम मनन करें, आप कहेंगे शास्त्री सर रात दिन तो पचासों काम करने पड़ते हैं, नौकरी भी करने पड़ती है, रात दिन कैसे मनन कर सकते हैं, उसका भी तरीका है, जब जब आपको free time मिलता है, प्रभु के वचन को पढ़िये, धीरे धीरे प्रभु का वचन आपको याद होने लगेगा, अभी आज ही मैंने आपके सामन कम से कम, चार पाँच प्रभु के वचन के पद, याददाश से सुनाएं, रोमियो तीन तेईस, सम्ने पाप किया है, और प्रभु की महिमा से रहित है, रोमियो छे तेईस, पाप की सजा है बृत्यू, लेकिन प्रभु इशु का वर्दान है, अनंत जीवन, यूहना तीन स क्योंकि प्रभु ने संसार से इतना प्रेम किया, कि उनने अपना एकलोता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पुत्र पर विश्वास करे, वो नाश नहो परंतु शाश्वत जीवन पाए, उत्पत्ती एक-एक, आदी में प्रभु ने आकाश और पृत्वी की सृष्ट की की, दूसरा पत, पृत्वी बेडॉल और सुनसान थी, पत्मेश्वर का आत्मा अंध्यारे के उपर मन रहता था, इस तरह जब आप प्रभु के वचन को पढ़ेंगे, बार-बार पढ़ेंगे तो उसमें से जो इस तरह के महतुपूर्न भागे वो आपको याद रहने ल गेंगी, इसलिए मैंने आपको बोला, इसलिए मैंने आपसे कहा कि रात दिन प्रभु के वचन का धियान और मनन करें, इसके पहले भी ये बात मैंने आपको बताई थी, कई बार ऐसा होता है कि कोई गाना हमारे मन को ऐसा सपर्श कर जाता है, हमारे भावनाओं को इस तरह से स्पर्श कर जाता है कि सुपह उठने से लेकर शाम तक जाने अन जाने उसी गाने को हम गुन गुनाते रहते हैं यह अनुभो कभी हुआ है क्या? सब को हुआ है ऐसा कई बार होता है कि हम जान बूचकर नहीं गा रहें लेकिन वो गाना हमारे ओठों पर बार-बार आ रहा है हमारे मन में आ रहा है क्यों? इसलिए कि वो गाना आपके मन में है आपकी यावदाश्त में है इसी तरह से जब मैं और आप प्रभु के वचन को सुबह रात फुरसप में जब उस वचन को पढ़ेंगे बार-बार पढ़ेंगे तो प्रभु का वचन हमारे मन में बसने लगेगा और जब हमारे मन में बसने लगेगा तो दीरे दीरे प्रभु का वचन हमको याद आएगा जब भी हम किसी परिस्तिती का सामने करेंगे तो उस हिसाब से प्रभु का वचन हमारे सामने आएगा मान लीजिए आपके दफ्तर में कोई आपको धमकी देता है तब आपको ये शैया नाम की पुस्तक में जो पद है याद आएगा मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ जब आपको लगता है कि बहुती कठिन कोई कारी है पताने मैं कैसे कारी करूँ तो प्रभु के महान दास मूसा को प्रभु ने जो वचन दिया था शांत रहो युद्ध मेरा है मैं तुमको जो छुटका रादूंगा उसको देखो इस तरह से जब हम प्रभु के वचन को दिन रात पाठ करते हैं तो प्रभु का वचन हमारे मन में बस चाता है और आउसर के अनुसार जैसे जरूरत होती है प्रभु का वचन हमको याद आता है और जब याद आता है तो प्रभु का वचन हमको प्रोग साहित करता है जिस तरह से वो गाना जो हमारी जीप पर सुभ से शाम तक बिना हमारे चाहिए ही आता है उस तरह से प्रभु का वचन आएगा तो आज जो बात मैंने आप सब के सामने रखी थी वो बात मैं दुबारा याद दिलाना चाहता हूँ और वो बात यह है कि प्रभु के महान दासों के द्वारा प्रभु का शुप संदेश गलातिया नाम के जगह पर लोगों के बीच पहुँचा उन लोगों ने इस बात को पहचाना कि हम सब पापी हैं उनने ये भी पहचाना कि प्रभु इशु हमारे पापों के लिए सूली पर बलिदान हुए और इस कारण उनने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया और जब ग्रहन किया तो उनको शाश्वत जीवन मिला कभी भी समाप्त ना होने वाला जीवन मिला शाश्वत जीवन के साथ समाप्त ना होने वाले जीवन की खुशिया भी बिली इन खुशियों का अनुभू उनने किया लेकिन उनसे एक गलती हुई प्रभु के वचन पर रात दिन ध्यान करने के बदले उनने ऐसे लोगों के वचन पर ध्यान दिया जो लोगों को प्रभू के वचन के बदले गलत रास्ते पर ले जाना चाते थे और इस तरह से वो गलत रास्ते की और जुग गए प्रभू का वचन उनको याद दिलाता है सच्चाई सिर्फ एक है और सच्चाई ये है कि मनुश पापी है लेकिन प्रभू के वचन को सुबश शाम पाठ करें जिससे की प्रभू का वचन हमारे मन में पूरी तरह से बस चाए जिससे की जहां भी हो जैसे भी हो प्रभू का वचन हमेशा हमको याद रहे आप कहेंगे कि ठीक है ये हम समझ गए कि प्रभू के वचन को ध्यान करना जरूरी है ये वचन का ध्यान करना जरूरी है जिससे की हमें अपने नई जीवन के बारे में कभी भी कोई भी शंका ना हो इसके अलावा कुछ फाइदा है कि जी हाँ प्रभू के वचन को जब हम नियमित रूप से पढ़ते हैं उसको ध्यान करते हैं तब प्रभू का वचन हमको सही रास्ता भी बताता है सही रास्ते पर चलना बताता है और जब हमारे सामने इस रास्ते पर जाना है इस रास्ते पर जाना है तो प्रबु का वचन एकदम से हमको याद दिलाता है मेरे बच्चे सही रास्ते पर जाओ तो जब हम प्रबु के वचन का ध्यान करते हैं तो वो हमारे आत्मिक जीवन को दिशा देता है आत्मिक जीवन को स्वास्तिय देता है आत्मिक जीवन को चंगाई देता है इन बातों को समझने के लिए प्रबू हम सब की मदद करे आज इस तरह से प्रबू ने हम सब को जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रबू का शुक्र गुजार हूँ प्रबू आप सब की मदद करे जै मस्य की उनका कोई भी प्रबचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पार्ठिमला को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस हो गया काम अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं हर नया सब्सक्राइबर हम को बहुत अधिक प्रोथ साहन देता है जै मसीह की